दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग एक काफ़ी इंटरेस्टिंग मॉड्यूल के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि आप लोग ये देख सकते हो, फर्स्ट इंप्रेशन में तो ऐसा लगता है कि ये बक बूस्ट कन्वर्टर होगा, क्योंकि इसके अंदर में एक इंडक्टर दिया हुआ है, यहाँ पे एक मॉसफेट और एक शॉटकी डायोड, दो कैपेसिटर्स, वोल्टेज को सेट करने के लिए पोटेंशियोमीटर। लेकिन जब इसके बैक साइड में हम लोग देखते हैं तो यहाँ पे कुछ माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स है, जैसे छोटा-छोटा एस एम डी आई सीज़ का यूज़ किया गया है, जो कि एक बक बूस्ट कन्वर्टर में इतना आईसी का ज़रूरत नहीं पड़ता है। वहाँ पे ज़्यादातर आपको U C three eight four three, three eight four four I Cs होते हैं। जब हमने बोर्ड के ऊपर देखा तो यहाँ पे कंपनी का नेम जो है वो प्रिंट किया हुआ है Hypex electronics और इसका मॉडल नंबर है U C D one hundred eighty L P V eight. जब हमने इसको गूगल पे सर्च किया तो कुछ इस तरीके का हमारे पास एक डिटेल आ गया है। ये इसका डेटा शीट है। देखिए, ये इसका बोर्ड का लेआउट है जो कि हमारे बोर्ड के लेआउट से भी मैच कर रहा है, आप देख सकते हो। अभी हम लोग इसका जो टेक्निकल डिटेल्स है वो देख लेते हैं। डिस्क्रिप्शन वाले पेज में यहाँ पे ब्लॉक डायग्राम दिया हुआ है, जो कि सबसे पहले हमारे स्पीकर इनपुट को यानी ऑडियो इनपुट को दिखाता है। यहाँ पे कंट्रोल सर्किट है जो कि आउटपुट को भी मॉनिटर कर रहा है कि आउटपुट में कैसा वेव फॉर्म है। फिर यहाँ पे देखिए एक ऑपरेशनल एम्पलीफायर टाइप का कॉन्फ़िगरेशन है जो कि दोनों ड्राइवर को कंट्रोल कर रहा है। यहाँ पे दो मॉस्फेट्स लगे हुए हैं, हमारे बोर्ड में भी दो मॉस्फेट था। ये आउटपुट में इंडक्टर है, आउटपुट कैपेसिटर है और ये स्पीकर है। परफॉर्मेंस डेटा में यहाँ पे दिया हुआ है पावर आउटपुट। पावर आउटपुट दो तरीके का है, 180 वाट और 120 वाट। 180 वाट तभी आप ले सकते हैं जब आपका स्पीकर जो है वो 4 ओम का हो। 120 वाट तब मिलेगा जब स्पीकर 8 ओम का होगा। यहाँ पे कुछ मैक्सिमम रेटिंग्स दिए हुए हैं, जैसा कि पावर सप्लाई वोल्टेज वीवी और ये प्लस माइनस फिफ्टी वोल्ट है। तो ये शटडाउन हो जाएगा अगर हमारा जो रेल है वो लगभग 56 से 60 वोल्ट के से ज़्यादा हुआ तो। पीक आउटपुट करंट जो है वो 11 एम्प्स के आसपास आप ड्रॉ कर सकते हो। इससे ज़्यादा अगर आप जा रहे हो तो ये शटडाउन हो जाएगा। बाकी और भी डिटेल्स हैं, अगर आप डिटेल में जानना चाहते हो तो आप ये जो डेटा शीट है उसको देखिए। यहाँ पे इसका कुछ पिन कॉन्फ़िगरेशन है जिसको फॉलो करके आप इसका वायरिंग कर सकते हो। ये जो पीसीबी है वो मैं तीनों 500 में लेके आया था। अगर आपको चाहिए होगा तो आप कांटेक्ट कीजिएगा। इसमें मैं कोई दो पीसीबी दे दूंगा और एक मैं खुद के एक्सपेरिमेंट के लिए रखूंगा, क्योंकि मुझे भी अभी मैंने इसको टेस्ट किया नहीं है। जब इसको टेस्ट कर लूँगा प्रॉपरली तो मुझे मालूम चलेगा कि ये कैसा वर्क करता है, और एक मैं अपने लिए रखूँगा। चलिए इसके पीछे का इलेक्ट्रॉनिक्स मैं आपको माइक्रो मोड में दिखाता हूँ।
तो यहाँ पे ये कुछ इसका फाइन इलेक्ट्रॉनिक्स है, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे एक ऑपरेशनल एम्पलीफायर, एक शिफ्ट रजिस्टर आईसी, तो कुछ इस तरीके का है। फाइनली मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपको कुछ नए पीसीबीज पे एक्सपेरिमेंट करना अच्छा लगता है तो आप इसको परचेज कर सकते हो। मैं एक रखने वाला हूँ और बाकी दो जो है वो सेल कर दूँगा।